नमस्कार मित्रों, आज का प्रोजेक्ट तीन बैंड tone control है। आज जो सर्किट आपके साथ साझा कर रहा हूँ, वह होम ऑडियो स्टीरियो सिस्टम के लिए है, लेकिन पहले एक भूल सुधार। वीडियो नंबर आठ में दिखाए गए सर्किट डायग्राम में बेस tone control के पोर्शन में लगे दोनों कैपेसिटर्स के वैल्यू आपस में बदल गई है। छः सौ तिरासी की जगह चार सौ तिहत्तर और चार सौ तिहत्तर की जगह छः सौ तिरासी होनी है। इसे ठीक कर लें। पीसीबी पर कंपोनेंट प्रिंटिंग और वायरिंग डायग्राम में यह ठीक दिखाई गई है, केवल सर्किट डायग्राम में ही गलत लिख दी है। एक और बात, टी डी ए बहत्तर चौरानवे के सर्किट में ट्रांसफार्मर का बासठ वोल्ट सी टी का मतलब बासठ वोल्ट सेंटर टैप है, यानी इकतीस ज़ीरो इकतीस वोल्ट तीन एम्पियर या इकतीस ज़ीरो इकतीस वोल्ट छः एम्पियर। आज का यह सर्किट 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक की सिंगल सप्लाई के लिए बनाया गया है। इसका ड्यूल यानी स्प्लिट सप्लाई वाला सर्किट आप वीडियो नंबर आठ में देख चुके हैं, जिसमें mic pre amplifier भी लगा हुआ है। सिंगल सप्लाई में बनाने के बजाय सब जगह bipolar या नॉन पोलराइज्ड कैपेसिटर्स का ना मिलना है। इस सर्किट को बिना mic pre amplifier के बनाया गया है। दोस्तों, tone control एक ऐसा जादुई सर्किट है जो अच्छा हो तो साधारण power amplifier में भी जान डाल देता है और अच्छा ना हो तो बढ़िया power amplifier भी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे पाता है। सब इसी तलाश में रहते हैं कि tone control कुछ ऐसा हो कि बस जादू हो जाए, चाहे हम उसे चवालीस चालीस, ग्यारह पिचासी या बासठ तिरासी जैसे साधारण power amplifier के साथ ही क्यों ना चला रहे हों। दोस्तों, अच्छी रिस्पॉन्स क्या होती है? कुछ के लिए यह मात्र धमधम और छमछम तक ही सीमित है और अन्य के लिए यह विषय इतना साधारण नहीं है। लोगों ने अनेक प्रकार के bass treble सर्किट बनाए हैं, उनमें अपनी रुचि के अनुसार रिस्पॉन्स को निकाला है। bass और treble की सेंटर फ्रिक्वेंसीज क्या है, उनका क्या डाउन स्लोप है, क्या गेन है, यह सब उनके लिए व्यर्थ है। उनको यह पसंद है, बस यही मानदंड है। कुछ अच्छे इंजीनियर्स द्वारा भी तीन बैंड tone control डिजाइन किए गए हैं, लेकिन उनका गेन प्लस माइनस आठ या नौ डीबी ही होता है और वे हमारे देश में सामान्यतः मिलने वाले स्पीकर सिस्टम और म्यूजिक सोर्स के साथ अपना प्रभाव छोड़ने में असफल रहे हैं। इस तीन बैंड tone control का उपयोग मैंने कई वर्ष पहले स्टीरियो कैसेट टेप रिकॉर्डर और टेप डेक में किया है। अब इस सर्किट में कुछ खास सुधार किए हैं, जिसमें इस सर्किट की लोएस्ट और हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी रेंज व गेन को लिमिट में रखा गया है, जिससे यह किसी भी power amplifier, चाहे वह आईसी टाइप हो या ट्रांसस्टाइज्ड हो, सबके साथ पूरी तरह से कंपैटिबल हो और सही तरह से मैच कर सके।
और यह है इसका सर्किट डायग्राम। इस सर्किट को मुख्य रूप से MP3 module के लिए बनाया गया है, परंतु इसके साथ आप mic pre amplifier या कोई अन्य input भी अलग से जोड़ सकते हैं। इसके input पर 200 millivolt का signal देने से 400 millivolt की output निकलती है, जब सभी tone control अपनी सेंटर पोजीशन पर हों तब। इस सर्किट का गेन आप अपनी ज़रूरत के अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसकी input पर लगे बाईस के और इन्वर्टिंग input और output के लूप पर लगी सैंतालीस के रेजिस्टेंस की रेशो से इसका गेन तय होता है। इस गेन को कम या ज़्यादा कैसे करें वह यहाँ दिखाया गया है। जैसे अभी इसका गेन 2.13 है जो सैंतालीस के डिवाइड बाई बाईस के से निकला है, और अगर गेन बढ़ाना हो तो 100 के डिवाइड बाई बाईस के बराबर 4.54, और अगर गेन घटाना हो तो बाईस के बटे बाईस के बराबर गुणा एक। यहाँ लगी बाईस के की रेजिस्टेंस को चेंज नहीं करना है, क्योंकि इसी रेजिस्टेंस से इस सर्किट का input इम्पेडेंस भी प्रभावित होता है। और साथ ही इस लूप पर लगी रेजिस्टेंस के साथ लगा ये condenser भी रेजिस्टेंस के अनुसार ही बदला जाएगा। जैसे अगर सैंतालीस के की रेजिस्टेंस लगी है लूप पर तो ये सौ पी एफ होगा, और अगर सौ के की रेजिस्टेंस लगी है तो इसके वैल्यू सैंतालीस पी एफ होगी, और अगर यहाँ बाईस के की रेजिस्टेंस लगेगी तो इसके वैल्यू दो सौ बीस पी एफ होगी। और यह है इसका tone control का सर्किट और उसका amplifier. इस tone control के सर्किट का गेन अगर mid control सेंटर में हो और bass और treble मैक्सिमम बूस्ट की तरफ हो तो प्लस माइनस बारह डीबी होता है। लेकिन mid control को मैक्सिमम कट पोजीशन में करने से और bass और treble को मैक्सिमम बूस्ट पोजीशन पर करने से इसका गेन 24 डीबी हो जाता है, जो अन्य सभी tone control की तुलना में दोगुना है। इस थ्री के थ्री के रेजिस्टेंस से इस सर्किट के output को इस वॉल्यूम control और बैलेंस control में दे दिया गया है। यहाँ ये दूसरे चैनल का वॉल्यूम control भी दिखाया गया है, जिस पर ये बैलेंस control का दूसरा सिरा जुड़ा हुआ है। मैंने दोनों चैनल के लिए एक ही वॉल्यूम control यानी ड्यूल वॉल्यूम control का उपयोग किया है। आप चाहें तो दोनों चैनल्स के लिए अलग-अलग वॉल्यूम control लगा सकते हैं, तब इसमें बैलेंस control की आवश्यकता नहीं होगी। अलग-अलग सप्लाई वोल्टेज पर रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी वह भी यहाँ दी गई है। अधिकतम 12 वोल्ट के लिए 220 ओम, 15 वोल्ट के लिए 330 ओम, 18 वोल्ट के लिए 390 ओम और 24 वोल्ट के लिए 470 ओम है। और यह है इसका पीसीबी डिज़ाइन और कंपोनेंट प्लेसमेंट। दोस्तों, आप में से जिन्होंने मुझसे डिज़ाइन मंगवाए हैं, उनमें से जिन्होंने उन सर्किट्स को बनाया है वह भी अपने अनुभव मुझसे शेयर करें, अपने सुझाव व कमेंट्स भी भेजें। आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। कोरोना नियमों का पालन करें। नमस्कार।